Hello guys, welcome back to PC Wale YouTube channel. And India में crypto tax thirty percent crypto tax लगने वाला है क्रिप्टो करेंसीज पे। अगर आपको नहीं पता तो आज ही जो हमारा जो बजट निकल के आया है फाइनेंशियल ईयर का, जो हर साल बजट आता है एक फरवरी को, वो जो है वो आज निकल के आया है और उसके अंदर बताया गया है कि थर्टी परसेंट टैक्स लगेगा क्रिप्टो करेंसीज पे। और माइनर्स जो कि आपके ग्राफिक्स कार्ड खाए जा रहे थे, जो लोग की वजह से जो है वो आपके ग्राफिक्स कार्ड की शॉर्टेज पड़ रही थी, तो उन माइनर्स को जो है वो आम, बहुत बड़ी पेनल्टी लगने वाली है। और मैं एक्सप्लेन करूँगा कैसे। तो पहले बात करते हैं ये टैक्स वगैरह का क्या सीन है। तो सबसे पहली बात, यहाँ पे जो टैक्स लगा है वो क्रिप्टो करेंसीज के प्रॉफिट पे लगा है। तो यानी अगर आपने फॉर एग्जांपल आपने bitcoin में लगाए सौ रुपये और आपके सौ रुपये बन गए दो सौ रुपये, ठीक है, तो, तो यानी कि आपको हुआ सौ रुपये का प्रॉफिट। आपने सौ रुपये लगाए, आपको सौ रुपये का प्रॉफिट हो गया। तो वो जो प्रॉफिट वाले सौ रुपये हैं उसमें आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना पड़ेगा, यानी कि तीस रुपये आपको टैक्स देना पड़ेगा। पर यह तो हो गया इन्वेस्टमेंट की बात कि आपने क्रिप्टो में इन्वेस्ट किया। mining अलग चीज़ है जो हम लोग ग्राफिक कार्ड से करते हैं, हम लोग नहीं मतलब माइनर्स जो ग्राफिक्स कार्ड से करते हैं, उसमें क्या होता है, आप जो है वो सिर्फ प्रॉफिट नहीं कमा रहे हो, आप वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी पे कर रहे हो, ठीक है। और यहाँ पे जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, यहाँ पे वो इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि यहाँ पे जो है वो सीधा सीधा बोला गया है कि हम आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल या जो भी आपका खर्चा हो रहा है उसको कंसिडर नहीं करेंगे, आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। यानी कि अगर आपने अपने ग्राफिक्स कार्ड से माइन करके, फॉर एग्जाम्पल mining करके आपके मान लो दिन के सौ रुपये बन रहे हैं, जस्ट एग्जाम्पल है, ठीक है। अब उस सौ रुपये जो आपके दिन के बन रहे हैं उसमें कुछ इलेक्ट्रिसिटी भी कंज्यूम होएगी, उस सौ रुपये में आपको अभी इलेक्ट्रिसिटी का भी बिल पे करना है, एंड then उसके बाद जो आपका बचेगा वो आपका प्रॉफिट होगा, राइट। यहाँ पे जो है अब ऐसा नहीं है, अब यहाँ पे ऐसा नहीं है। पहले आप उस सौ रुपये में जो है वो तीस परसेंट टैक्स दोगे, यानी कि आपके पास तीस रुपये तो आपके चले गए, आपके पास बचे सत्तर रुपये। अब वो सत्तर रुपये में आपको इलेक्ट्रिसिटी का भी बिल पे करना है, एंड then जो बचेगा वो आपका प्रॉफिट हुआ, एंड वो प्रॉफिट भी आपको ऐसे ही नहीं मिलेगा। यहाँ पे और ट्विस्ट है, प्रॉफिट निकालने के लिए आप जो है वो किसी उसको ज़रूर किसी एक्सचेंज में, फॉर एग्जाम्पल आप इथीरियम माइन कर रहे हो या कोई भी करेंसी माइन कर रहे हो, उसको आप किसी एक्सचेंज में ट्रांसफर करोगे। ट्रांसफर करने पर भी जो है वो वन परसेंट जो है टी डी एस एक्स्ट्रा आपका लगेगा। तो ट्रांसफ़र करने में भी जो है वो टैक्स यहाँ पे लग चुका है। तो एक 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 काइंड ऑफ एक मैं बोलूँगा हर्डल हो चुकी है माइनर्स के लिए, क्योंकि जो लोग इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए तो खाली तीस परसेंट टैक्स है, ठीक है, लेकिन जो माइनर्स है उनको इलेक्ट्रिसिटी का भी बिल पे करना होता है। तो इससे कुल मिला के होगा क्या गेमर्स के लिए, और क्या इससे ग्राफिक्स कार्ड आपके जो है वो प्राइसिंग ठीक होगी? तो देखो जी हाँ, इससे कुछ हद तक प्राइसिंग ठीक होगी। ऑल्दो ये india का लॉ है, ये वर्ल्ड वाइड लॉ नहीं है। mining वर्ल्ड वाइड होती है। ये जो mining का क्रेज चल रहा है, GPU की शॉर्टेज चल रही है, ये वर्ल्ड वाइड सिनेरियो है, ये सिर्फ india में नहीं हो रहा। बट बट ये जो लॉ आया है इससे एटलीस्ट india में कई लोग दो बार सोचेंगे mining करने से पहले, दो बार सोचेंगे प्रॉफिट निकालने से पहले, बिकॉज यहाँ पे जो है वो उनको अगर लास्ट में mining करके बंद दस बीस रुपए रहे हैं तो कोई क्यों ही माइन करेगा। लाइक वो तो एकदम एक एफर्ट वेस्ट हो गया ना कि तुमने ग्राफिक कार्ड इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करी और तुम्हें जो है वो मुश्किल से दस बीस रुपए बन रहे हैं तुम्हारे दिन के। तो एंड अब ये बात चल रही है कि ये अप्लाई कब से होगा, तो ये अप्लाई जो है वो फर्स्ट अप्रैल से होगा। तो फर्स्ट अप्रैल से पहले पहले तक अगर फॉर एग्जाम्पल जिसको जो भी माइनर्स हैं उनको जितना प्रॉफिट कमाना है वो कमा सकते हैं। मुझे लगता है कि फर्स्ट अप्रैल के बाद जो है अगर bitcoin जिस हालत में अभी है, जितना नीचे अभी है उतना ही रहता है या उससे और नीचे गिरता है, तब तो भाई मतलब आप गारंटी लिख के ले सकते हो कि एक अप्रैल के बाद आपके बल्ले बल्ले होने वाले हैं, गारंटीड।
लेकिन अगर bitcoin ऊपर चला जाता है तो आपका ऑफकोर्स mining वाइनिंग में जो प्रॉफिट हो रहा है वो भी ऑफकोर्स इंक्रीज हो ही जाएगा, ठीक है, इवेंचुअली। और वो हो जाएगा तो फिर जो तीस परसेंट टैक्स वाला है उसमें से थोड़ा बहुत जो है माइनर्स कुछ ना कुछ कमा ही लेंगे, क्योंकि bitcoin की प्राइस ऊपर चली गई। तो हमको होप यही करनी है कि बस जो है वो लॉ तो ला गई गवर्नमेंट, और जो है वो गवर्नमेंट ये भी बोल रही है कि वो अपना खुद का इंडियन रुपीज़ का डिजिटल कुछ करेंसी वगैरह वो भी फ्यूचर में निकालेगी। तो लेट्स सी वो क्या होता है। लेकिन आ, और ये जो तुम्हारा टैक्स है ये का एंड ये जो तुम्हारा टैक्स है काइंड ऑफ मैं बोलूँगा अच्छी चीज़ ही है कि क्योंकि देखो पहले जो चीज़ मैं हमेशा एंड मैं तो बोलूँगा तीस परसेंट टैक्स क्रिप्टो इन्वेस्टर्स को तो ऐसा लग रहा होगा कि भाई बहुत बड़ी चीज़ हो गई, तीस परसेंट टैक्स बहुत ज़्यादा होता है वगैरह वगैरह करके, बट एटलीस्ट ऐसा है कि बैन नहीं हुआ। बैन होने से तो तीस परसेंट टैक्स ही बेटर है, है ना। तो एटलीस्ट अब तुम ये कह सकते हो कि india में क्रिप्टो करेंसीज बैन नहीं होने वाली, उन पर टैक्स लगेगा। और ये जो है वो काइंड ऑफ गेमर्स के लिए भी गुड न्यूज़ है कि इतना ज़्यादा टैक्स है और माइनर सब लोग दो बार सोचेंगे mining करने से पहले। तो देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। मैं तो होप कर रहा हूँ कि GPU की फ्लड जल्दी आए मार्केट में, सेकंड हैंड GPU देखने को आपको मिले। एंड जैसे मार्केट में सेकंड हैंड मेरे ख्याल से GPU आने शुरू होंगे तो आप लोग बिल्ड करना चालू करोगे। जिन लोगों ने बिल्ड करके मतलब पैसा बचा के रखा हुआ है, सेव करके रखा हुआ है, वो लोग बिल्ड करेंगे। कई लोग अपना अपग्रेड रोक के बैठे हुए हैं, वो लोग भी जो है वो फिर फाइनली अपग्रेड कर पाएंगे। तो लेट्स सी, लेट्स सी, मैं बोलूँगा बहुत अच्छा इनिशिएटिव था गवर्नमेंट की तरफ से। इवन जो bitcoin इन्वेस्टर्स मेरे कई भाई लोग हैं यहाँ पे, उनके लिए भी काइंड ऑफ ये गुड न्यूज़ ही है। तीस परसेंट टैक्स वो लोग अगर ज़्यादा समझे तो मैं बोलूँगा एटलीस्ट बैन नहीं हुआ, ये एक बेटर चीज़ है। और धीरे धीरे करके इसमें कस्टमाइजेशन तो होती रहेंगे। वो जो ट्रांसफ़र का एक परसेंट है एंड बहुत सारी चीज़ें हैं, उनको जो है वो गवर्नमेंट धीरे धीरे करके मेरे ख्याल से आने वाले सालों में या धीरे धीरे करके करेगी इंप्रूव, है ना। बट एटलीस्ट ये है कि india में आप बैन नहीं है, तो क्रिप्टो वालों के भी गुड न्यूज़ है और तीस परसेंट टैक्स लगा है तो काइंड ऑफ गेमर्स के लिए भी गुड न्यूज़ है, ऐसा मेरा मानना है। बाकी तुम्हारे क्या थॉट्स है प्लीज़ उसके ऊपर कमेंट करो। और बाकी क्रिप्टो विंटर होप करो कि क्रिप्टो विंटर आए, bitcoin फॉल करे, बुरा वाला फॉल करे, मजे आ जाए सबके गेमर्स के। इसी बात पे लाइक शेयर सब्सक्राइब, धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।